हेलो फ्रेंड, मैं हूं अमिता और Amita Modi kitchen में आपका स्वागत है। यदि आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए, जिससे मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत ही मिल जाए। तो चलिए वीडियो बनाना शुरू करते हैं।
आज की मेरी पहली tips है किचन से संबंधित। जब भी हम प्याज या लहसुन का यूज किचन में करते ही हैं, इसको बनाते हैं, तो हम देखते हैं कि हमारे हाथों में से और नेल्स में से बहुत बैड स्मेल आती है। ये स्मेल है बिल्कुल भी रिमूव नहीं होती है। इसको हम कितना भी हैंड वॉश करें या फिर साबुन से धोएं, लेकिन ये जो स्मेल है ना बिल्कुल भी हमारे हाथों से जाती नहीं है। इसको कैसे अलग करें, एक बहुत ही बढ़िया सी tips आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये लिया हुआ है मैंने कोलगेट, वाइट कोलगेट ही हमें यूज करना है और बस कोलगेट को अपने नेल्स में इस तरीके से हम लगा देंगे। दोनों हाथों के नेल में हमें कोलगेट को लगाना है और बस इसके बाद इसको 30 सेकंड के लिए आप लगा रहने दीजिए और फिर आप इसको पानी से धो लीजिए। इसके बाद देखेंगे जितनी भी बैड स्मेल है लहसुन की और प्याज की सारी कुछ अलग हो जाएगी। अगर हम साबुन से इसको धोते हैं ना तो ये स्मेल बिल्कुल भी नहीं जाती हमारे हाथों में से। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने अप्लाई इसको कर दिया है हाथों में। पानी लेंगे और इसको अच्छे से धो लेंगे। उसके बाद जितनी भी स्मेल है वो सारी कुछ अलग हो जाएगी लहसुन की और प्याज की, और नेल्स भी है वो अच्छी तरीके से साफ हो जाएंगे। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने साफ कर लिया है इसको और अब इसमें से बिल्कुल भी बैड स्मेल नहीं आ रही है। तो इस तरीके से आप इसकी स्मेल को दूर कर सकते हैं कोलगेट को लगा के। तो चलते हैं अपनी नेक्स्ट tips की तरफ। गर्मियों का मौसम है, चिमड़ी वगैरह तो हमारे घर में आती ही है। गर्मियों के मौसम में बहुत सारे फ्रूट्स होते हैं जो हमारे घर में आते हैं। आम है, चिमड़ी है, वाटरमेलन है, लेकिन ये सारे फ्रूट्स एकदम से तो हम यूज़ नहीं करते। कई बार तो ऐसा होता है कि आधे यूज किए और आधे हम इसको रख देते हैं और इसको हम रखते हैं फ्रिज में। अब फ्रिज में हम इस तरीके से रख देते हैं तो क्या होता है कि फ्रिज में और भी चीज़ें रखी होती हैं, जैसे दूध है या मलाई है, तो इस चिमड़ी की स्मेल उसमें आ जाती है। अब दूध पीते हैं ना तो वही स्मेल आती है चिमड़ी जैसे इसमें डल गई हो। तो ऐसा ना हो, एक बहुत ही बढ़िया सी tips है। हॉट केस लिया हुआ है और कटी हुई चिमड़ी को इसमें हम रख देंगे। फिर इसे हमें रख देना है फ्रिज में। मतलब मेरा ये है कहने का कि इसको हमें ओपन नहीं रखना है, डायरेक्ट काट के फ्रिज में हम इसको बिल्कुल भी नहीं रखेंगे। अगर ऐसा रखेंगे तो ये दूध है, मलाई है, इसमें सारी स्मेल आ जाएगी चिमड़ी की। तो हॉट केस लिया हुआ है उसमें आप रख दीजिए रख दीजिए। इसके बाद जितनी भी स्मेल है वो हॉट केस में ही रहेगी और चीज़ों में इसकी स्मेल बिल्कुल भी नहीं आएगी। बहुत कमाल की tips है, इसको ज़रूर फॉलो कीजिए। अगली tips है मेरी चूड़ियों से संबंधित। फैंसी चूड़ियाँ जो होती है उसमें ग्लिटर लगा हुआ होता है। कई बार हम इसको पहनते हैं तो इसका रंग भी हमारे हाथों में चढ़ जाता है, लग जाता है। और ये जो ग्लिटर है ना सिल्वर या गोल्डन कलर की, ये हमारे हाथों में लग जाती है, कपड़ों में भी लग जाती है, जो बिल्कुल भी देखने में अच्छी नहीं लगती। ऐसा मेरे साथ भी कई बार हो गया है। तो बस खाना बनाते समय तवा तो अपना गर्म रहता ही है, गरम तवा पे हमें अपनी चूड़ियों को डाल देना है। इससे क्या होगा, जो इसमें ग्लिटर लगी हुई होती है ना, चिपकी हुई होती है, वो पक्की हो जाएगी, मजबूत हो जाएगी। इसके बाद आप चूड़ियों को पहनेंगे ना तो वो हमारे हाथों में नहीं लगेगी और ना ही हमारे कपड़ों में लगेगी।
गरम तवा खाना बनाने के बाद गर्म होता है ना, उसके बाद इस tips को आप कीजिए, आपकी गैस भी बचेगी और आपको मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी। ये देखिए इस तरीके से मैंने गरम तवा पे चूड़ियों को रख दिया है। इसमें जो ग्लेटर थी वो अच्छी तरीके से पक्की हो गई है। अब इसको आप पहन सकते हैं, बिल्कुल भी इसका कलर नहीं निकलेगा और इसमें जो चमक होती है वो भी नहीं निकलेगी। देखिए मैं करके जैसे वीडियो में बता रही हूँ ना, कितनी ज़्यादा इसकी पक्की ग्लेटर हो गई है। इस तरीके से आप कच्ची चूड़ियों को पक्का कर सकते हैं। तो चलते हैं अपनी नेक्स्ट tips की तरफ। नेक्स्ट tips है मेरी तवे को लेके। कई बार हम कोई चीज़ तवे में बनाते हैं ना तो वो चिपक जाती है तवे में, ठीक तरीके से तवा काम नहीं करता है। फिर हम क्या करते हैं, उसमें ऑयल लगाते हैं और फिर उसमें डोसा, उत्पम या रोटी वगैरह बनाते हैं। तो अगर ऑयल फ्री खाना हमें खाना है तो बार बार तो ऑयल का यूज हम नहीं करेंगे, है ना। तो ये ली हुई है मैंने प्याज, और प्याज के टू पीस कर लेंगे और बस इसको हम लगाएंगे गरम तवे पे। इससे क्या होगा, इसमें हम किसी भी चीज़ को बनाएंगे, चाहे वो डोसा हो, उत्पम हो या फिर रोटियां हो, पराठे हो, बहुत बढ़िया बनेगी। लोहे के तवे पे बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगी। नॉन स्टिक में ये प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं आती है, लेकिन लोहे के तवे में ये प्रॉब्लम आती है। तो ये देखिए इस तरीके से जो प्याज मैंने इसमें लगाई हुई है उसका यूज भी आप खाने में कर सकते हैं, इसको अलग करने की ज़रूरत नहीं है। इसमें आप कुछ भी बनाएंगे बिल्कुल भी नहीं चिपकने वाला। तो तेल ना डाल के आप प्याज को अप्लाई कर सकते हैं तवे पे। बहुत बढ़िया tips है, इसको ज़रूर फॉलो कीजिए। तो चलते हैं अपनी नेक्स्ट tips की तरफ। नेक्स्ट tips है मेरी पुदीना और धनिया पत्ती को लेके। धनिया पत्ती या पुदीना का यूज़ तो किचन में हम डेली करते ही हैं, इसके बिना तो सब्जियां का स्वाद अधूरा रहता है। लेकिन हम देखते हैं ढेर सारी धनिया पत्ती और पुदीना हमारे घर में आ जाता है और सुबह का धनिया पत्ती या पुदीना थोड़ी देर बाद ही मुरझा जाता है, मुलायम हो जाता है। अब ये जो धनिया पत्ती है इसको हम कैसे स्टोर करके रखें, वही tips मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये ली हुई है मैंने एक डिब्बा, इसमें डाल देंगे टिश्यू पेपर को और इसमें रख देंगे पुदीना और धनिया पत्ती को, और बस इसमें एक टिश्यू पेपर को और हमें लगा देना है। इसके बाद आप इस डिब्बे को फ्रिज में रख देंगे। एक हफ्ते तक आप इसको स्टोर करके रखेंगे ना, बिल्कुल भी धनिया पत्ती नहीं मुरझाएगी और ना ही पुदीना मुरझाएगा। कई बार क्या होता है, बाजार जाते हैं और ढेर सारी लेके आ जाते हैं। अब यही टेंशन बनी रहती है कि इसको स्टोर करके कैसे रखें। तो आप इस तरीके से इसको स्टोर करके रखेंगे ना तो लंबे समय तक फ्रेश बनी रहेंगी, बिल्कुल भी नहीं मुरझाएंगी और ना ही ये ख़राब होंगी। तो इस tips को ज़रूर आप फॉलो कीजिए, ये आपके बहुत काम में आएगी, है ना कमाल की tips. तो इस तरीके से धनिया पत्ती हो या भाजी हो या फिर पुदीना हो, आप उसको स्टोर करके रख सकते हैं। चलते हैं अपनी नेक्स्ट tips की तरफ। नेक्स्ट tips है मेरी कुकर से संबंधित। कई बार क्या होता है कि कुकर हम लगाते हैं तो उसमें उफान आ जाता है, दाल वगैरह उफना जाती हैं और हमारा सारा खाना ख़राब हो जाता है, गैस भी ख़राब हो जाता है और गैस की बहुत ज़्यादा वेस्टेज भी होती है, खाना देर से पकता है। अब हम सोचते हैं कि हमारा कुकर ख़राब हो गया है या सीटी ख़राब हो गई है या फिर रबड़ ख़राब हो गई है, लेकिन गर्मियों के मौसम में ये प्रॉब्लम अक्सर आती है। जो ये रबड़ वगैरह होती है ना, ये फैल जाती है, जिसकी तरफ हमारा ध्यान बिल्कुल भी नहीं जाता।
कुछ नहीं करना, छोटा सा काम है। ये जो रबड़ है ना, इसको रख देना है 10 मिनट के लिए फ्रीजर में। 10 मिनट के लिए ही आप इसको फ्रीजर में रख देंगे ना, आपकी रबड़ अच्छे से सेट हो जाएगी और फिर आप खाना बनाएंगे ना तो बिल्कुल भी उफान नहीं आएगा, झटपट आपका खाना बन भी जाएगा। चलते हैं अपनी नेक्स्ट tips की तरफ। नेक्स्ट tips है मेरी झाड़ू को लेके। हम बाजार से झाड़ू लेके आते हैं और हम देखते हैं कि झाड़ू में सीकें निकल जाती हैं, झाड़ू हमारी फैल जाती है, झाड़ू लंबे समय तक नहीं चलती। ये दोनों झाड़ू मैं एक ही समय पे लेके आई थी और ये देखिए एक झाड़ू बिल्कुल फ्रेश है, नई है, और एक झाड़ू बिल्कुल ख़राब हो गई है, जबकि ये दोनों झाड़ू का यूज मैं डेली ही करती हूँ। तो एक बहुत ही बढ़िया सी tips आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि आपकी झाड़ू जल्दी जल्दी ख़राब ना हो, क्योंकि झाड़ू जल्दी जल्दी यदि ख़राब हो जाती है तो वो भी अच्छी बात नहीं है, क्योंकि ये सस्ती तो आती नहीं है, बहुत महंगी आती हैं, पैसों की वेस्टेज ही है पूरी। क्यों करना हमें ऐसे काम जो हमारे पैसों को वेस्ट करे। तो जीरो लागत में एक बहुत ही बढ़िया सी tips लेके आई हूँ कि आपकी झाड़ू लंबे समय तक चलेगी, बिल्कुल भी ख़राब होने वाली नहीं है। तो ये ली हुई है मैंने चूड़ियाँ जो हम बिल्कुल भी नहीं पहनते, मेटल की चूड़ियाँ हमें यूज करना है इस tips के लिए। कांच की चूड़ियों का यूज हम बिल्कुल भी नहीं करेंगे। ऐसी चूड़ियों का यूज कीजिए जो वेस्टेज है, जिनका यूज आप बिल्कुल भी नहीं करते हैं। और बस इसको पहना देंगे हम अपनी झाड़ू को। कई बार क्या होता है, झाड़ू लगाने के बाद उसको हम यहाँ वहाँ डाल देते हैं और इसकी सीकें निकल जाती हैं, झाड़ू टूट जाती है। ऐसा होता है, मेरे साथ भी ऐसा कई बार हो गया है। तो इसलिए मैंने दो झाड़ू को बताया है कि एक झाड़ू को मैंने चूड़ियाँ पहना के ऐसा रख दिया था, वो देखिए कितनी अच्छे से रखी हुई है झाड़ू, और एक झाड़ू को यूज करने के बाद मैं ऐसे ही उसको रख देती थी। उसकी हालत देखिए और इसकी हालत देखिए। तो वो जो झाड़ू मैंने चूड़ी नहीं पहनाई थी वो झाड़ू बिल्कुल ख़राब हो गई है, उसकी सीखें ही निकल गई हैं। अब वो झाड़ू मेरे कोई काम की नहीं है। तो इस तरीके से झाड़ू अब हमारी ख़राब ना हो तो इन झाड़ुओं को आप है ना चूड़ियाँ पहना के यूज करने के बाद आप ऐसे रखेंगे ना तो क्या होगा, इसमें से सीखें नहीं निकलेंगी, झाड़ू फैलेगी नहीं और बिल्कुल भी ख़राब होने वाली नहीं है। तो ये देखिए फ्रेंड, आज मैंने ढेर सारी यूजफुल tips एंड ट्रिक्स आपके साथ शेयर की हुई हैं। इनमें से सबसे अच्छी tips आपको कौन सी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर यदि नए हैं ना तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank for watching, okay, take care, bye bye.